हलो बच्छो नमस्कार तो पहरे बच्छो एक छोटा सा टॉपिक रहे था टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग वैसे तो आपके कोर्स से कट गया है मैंने पहले ही बता दिया है लेकिन फिर भी मैंने कहा था कि मैं आपको सिखाऊंगा आपके काम आएंगी ठीक है तो बच्छो टर्मिनेटिंग नॉन टर्मिनेटिंग में भी बहुत सारे आते हैं लेकिन टर्मिनेटिंग नॉन टर्मिनेटिंग में आता है एक आता है एक आता है नॉन कंकरेंट तो हमें सीखना है नॉन कंकरेंट नॉन कंकरेंट मतलब क्या जो डिवाइड होते होते आगे न non terminating यह दोनों टौपिक हम एक साथ पढ़ने जा रहे हैं, हिंदी में इसे बोलते हैं, SANT और इसान्त ठीक है, और इसान्त ठीक है बच्छो, SANT और इसान्त, सांत में क्या होता है बच्छो, ध्यान से सुनना, सांत में क्या होता है कि हम लोग किसी भी particular एक fraction को divide जब करेंगे तो वो divide होके खतम हो जाएगा चाया point के बाद हो लेकिन non-terminating में असांत में क्या होता है कि ये divide चलता ही रहेगा खतम नहीं होगा तो इसलिए इसको कहते है non-terminate कभी खतम ही नहीं होगा असांत कभी सांत पड़ेगा ही नहीं मतलब terminating सांत मतलब क्या कुछ टाइम के बाद ये divide हो जाएगा और completely खतम हो जाएगा जैसे इसकी पहचान क्या होती है अब यह याद रखना अगर किसी के denominator में किसी के हर में 2 की power M आजाए 2 की power M आजाए या 5 की power M आजाए या 2 की power M multiply 5 की power N आजाए तो वो हर हाल में क्या होंगे? सांत होंगे, terminating होंगे सांत होंगे और इसके अलावा अगर कुछ भी आ गया तो वो असांत होंगे इसके अलावा कुछ भी आगया तो वह असान्त होंगे जैसे मैं एके करके बच्चो एक्जामपल ले रहा हूँ फटा-फट समझिए 1.4 का question number first 13 बटा 3125 ठीक है चलो चेक करते हैं कि भाई इसके denominator में ये आ रहा है ये आ रहा है या ये आ रहा है चलो तो 3125 का factor बनाओ 3125 पर किस से जाएगा 5 से जाएगा ठीक है 531 और एक दिया 5 दुनी और ये 25 5 एकम 5 दुनी 5 पंजे 5 दुनी 5 पंजे 5 5 5 5 एक तो इसको क्या लिख सकता हो मैं 13 बटा 5 की पावर 1 2 3 4 5 5 की पावर 5 हाँ जी तो देखो क्या इसका डिनोमिनेटर इसकी तरह लग रहा है 5 की पावर N की तरह लग रहा है मतलब क्या 5 की पावर N N और M कौन है या पे 1 2 3 4 5 6 तरीके से तो 5 की पावर 5 आ गया है मतलब ये condition होगी तो इसका मतलब ये terminating है ठीक है question number इसका second second देखो 17 बटा 8 8 का factor बनाओ जी denominator का बनाना हमेशा 2 4 2 2 2 1 हाँ जी तो 17 बटे में 2 की पावर 1 2 3 तो 2 की पावर 3 क्या इसकी तरह लग रहा है हाँ जी तो इसका मतलब terminating है ठीक है एक question और लेते है जैसे ये लेते है 129 बटे में 2 की पावर 2 5 की पावर 7 और 7 की पावर 5 देखो ये non terminating है बच्चो असान्त है कैसे पता चलिगा मेरे को देखते ही क्योंकि मैंने क्या बताए था denominator में या तो 2 की पावर M हो या तो 5 की पावर N हो तो देखो 2 की पावर M है 5 की पावर N है लेकिन extra क्या आ गया 7 की पावर 5 तो बस ये क्या हो गया non terminating इसके लाबा एक भी फाल तो दिख जाए ना बस खतम कर दो से वही ठीक है और देखो और दिखाता हूँ और question है जैसे हम ये देखते हैं ये देखो छे बटा पंदरा question number है 8 question number 8 6 बटा पंदरा पंदरा का factor बनाओ भई पंदरा का factor बनाओ 3, 5, 5, 1 तो ये क्या आ गया है 6 बटे में 3 गुना 5 लो जी मैंने क्या कहीं पे भी 3 लिखा है नहीं तो इसका मतलब क्या है non terminating मतलब क्या अगर बच्चो दो और 5 के इलावा कुछ भी दिखाई दे जाए तो बस वो क्या होगा non terminating हो गया ठीक है फटा फट नोट कर लो chapter खतम हो गया अब नए chapter सुरू करने जा रहा हूं quadratic equation क्योंकि बच्चों कोई जवाब नहीं आया क्या हंजी कौन सा chapter करें quadratic equation करें या AP करें ठीक है तो quadratic equation नहीं कर लेते हैं अच्छा chapter भी है और सीखने में मजाएगा interesting chapter AP भी अच्छा है दोनों अच्छे हैं लेकिन sequence में चलते हैं पहला हो गया दूसरा हो गया तीसरा हो गया अब चौथा करते हैं चैप्टर नमबर 4 नोट कर लो इसे फटा फट बच्छो फिर मैं आपको चैप्टर नमबर 4 सुरू करा रहा हूँ जिसका नाम है quadratic equation बड़ा प्यारा चैप्टर है बहुत interesting चैप्टर है बहुत मजाएगा करने में चलो देखेंगे बच्छो शुरू करते हैं चैप्टर quadratic equation दोई घाच समी करन और बच्छो एक बात और announce करनी थी मुझे अब से हर Saturday आप लोगों का test होएगा Every Saturday रात आठ बजे ठीक है हर Saturday बच्छो आप लोगों का test होगा रात आठ बजे और कल, कल Saturday है तो कल रात आठ बजे आपका chemical reaction equation का test है first chapter के science का ठीक है, science का first chapter quadratic equation दोई घाच समी करन दोई घाच समी करन quadratic equation बच्छो इसमें मुझे कुछ भी नया बताने की जुरूत नहीं है polynomials के chapter में मैंने ये chapter आधा पहले ही करा दिया था आपको मतलब मैंने पहले से ही आपको एक मिन बच्छो एक मिन का time लोगा हंजे बच्छो तो मैंने आप लोगों को पहले से ही सुरुआत से ही आप लोगों को मैंने quadratic equation पे बहुत force किया और काफी सारी चीजे उसमें मैंने आपको polynomials में ही सिखा दी quadratic equation की ठीक है तो आकिरकार हम लोगों ने quadratic equation के अंदर क्या क्या चीजे सीख ली है चलिये सुरु करते हैं मैं कुछ question आपके सामने ले रहा हूँ और भई यहाँ पे बताना सुरु कर रहा हूँ लेकिन उससे पहले questions करने से पहले एक बात समझाऊँगा क्या बात समझाऊँगा पहले बात हमारे अंदर से यह बात कैसे निकलेगी कि हम कैसे बोल दें कि हाँ भै ये quadratic equation है आप किसी इनसान को देख के ही तो बता बाते हो तो इसी प्रकार बच्चो आप लोगों को सबसे पहला काम क्या करना है सबसे पहला काम करना है कि आप quadratic equation को पहचानो कि quadratic equation होती क्या है तो चलिए पहचानते हैं ठीक है पहचानते हैं जैसे मैं chapter open करता हूँ देखिए 4.1 4.1 ठीक है 4.1 का question number first लिखा हुआ है x plus 1 का whole square बराबर 2x minus 3 कहरा बताई ये कि क्या ये quadratic equation है तो बच्चो चलो solve करते हैं मुझे ये बताओ क्या ये आपको a plus b का whole square लग रहा है जी बिलकुल लग रहा है apply करेंगे a square plus b square plus 2ab इसको अंदर multiply करो 2x इसको अंदर multiply करो minus का 6 solve करो x square plus 1 plus 2x इसको ठाके दर ले ओ minus का 2x इसको ठाके दर ले ओ plus का 6 बराबर क्या रहा है 0 x square 2 से 2x cancel 6 और 1 7 बराबर 0 अब आप ये देखो कि बच्चो quadratic equation जो हम देखते हैं तो हम पहले चेक करते हैं variable क्या है तो इसका variable है x अब quadratic equation का मतलब highest power 2 होनी चाहिए highest power क्या होनी चाहिए 2 तो x के highest power कितनी है 2 तो इसका मतलब ये quadratic equation है ये quadratic equation है ठीक है जी second अब मैं जैसे question आपको कराता हूँ अब मैं आपको question कराता हूँ जैसे ये देखो second का x square minus 2x बराबर minus का 2 3 minus x चलिए तो x square minus 2x अंदर multiply कीजिए minus का 6 अंदर multiply minus minus plus का 2x उठा के इदर लियाओ x square minus 2x plus का 6 minus का 2x minus 6 इदर आके plus plus 2x इदर आके minus तो x square minus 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 का 4x plus का 6 बराबर 0 तो मैंने क्या बताया x के highest power क्या होनी चाहिए 2 क्या highest power 2 है हाँ जी है तो इसका मतलब ये भी quadratic equation है ठीक है चलो अब चेक करते हैं अब किसी और को चेक करते हैं हम ये देखो ये देखो एक 8th कराता हूं इसका x cube minus 4x square minus x plus 1 बराबर x minus 2 का cube ये दिया हुआ है ठीक है तो ये देखो x cube minus 4x square minus x plus 1 a minus b का whole cube लगता हो दिखाई दे रहा है तो a minus b का whole cube क्या होता है a cube minus b cube minus 3a square b plus 3ab square x cube minus 4x square minus x plus 1 x cube 2 का cube 8 होता है बच्चो 3 into 2 6 x square plus बच्चो 3 into x into 2 का square कितना होता है 4 तो क्या बन गया x cube 4x square minus x plus 1 x cube minus 8 6x square 3 forja 12x ठीक है अब देखना क्या होगा बच्चो x cube से x cube cancel ठीक है ये minus का 4x square minus x plus 1 minus का 8 इस तरफ आके plus का 8 minus का 6 इदर आके plus का 6x square minus का 12x इदर आके plus sorry plus का 12x इदर आके minus बराबर 0 तो देखो 6x square प्लस का 4x square माइनस का तो माइनस हो जाएगा quadratic equation की पहचान क्या होई जिसकी variable की power highest power 2 हो जिसके variable जिसके अचरपद की जो sorry जिसके चरपद की highest power कितनी हो 2 हो उसी को quadratic equation कहते है और equation कब बनता है equation तब बनता है जब equal में क्या हो 0 हो equal में क्या हो 0 हो तब ही हम इसको क्या कहते है quadratic equation note करो फिर कुछ factors सिखाता हूँ इसे note करो इसे note करो फिर मैं कुछ factors सिखाता हूँ आपको कि 5 factors कैसे बनाते है और test की त्यारी बच्चों बहुत अच्छे से करते रहना क्योंकि पेपर के point of view से बहुत important सीच चलेगी आपकी exam में चलिए देखते हैं तो आज की class में मैं सिर्फ और सिर्फ आपको quadratic equation सिखा रहा हूँ कि कैसे इसको factor बनाते हैं क्योंकि देखो मैं पहले भी आप लोगों को polynomials के chapter में यह करवा चुका हूँ तो आप मेरे को कोई यह नहीं बोलेगा बच्चा कि हाँ जी हमें factor करना नहीं आते ठीक है क्योंकि वह अगर नहीं आते तो इसका मतलब यह अब आपकी कमी है क्यों? क्योंकि polynomial में कम से कम मैं पचासो कोशन करवा चुका हूँ और अगर अभी भी आपसे नहीं हो रहे हैं solve तो आप उन वीडियो को जाके दस बार देखो उससे मेरे को कोई दिक्कत नहीं है लेकिन अपने आपको खुज सुधार हो अब आप यह सोचोगे कि मैं एक एक बच्चे का हाथ पकड़के करवा हूँ कि हाँ जी ले बेटा का ऐसे लिखते हैं और फॉर चेप्टर भी वही सेम चीज है ठीक है उसके बावजूद भी एक किलास में आपको दे रहा हूँ इस चीज की और अगर अभी भी नहीं करोगे तो बच्चों यह आपकी मिस्टेक है चलो तो एक अगर के कोशन करा रहा हूँ मैं आपको अन्जी हाँ इसमें मैं एक नई चीज अपनी तरफ से जोड़ूँगा बच्चों में क्या जो रूट वाले होते हैं न कोशन वो जोड़ूँगा अपनी तरफ से देखना चलो अब जैसे यह देखो 6x2-x-2 बराबर 0 ठीक है यह दीवी आपको एक्वेशन क्या रहे हैं सॉल्व करो इसे इसके फैक्टर बनाओ तो मैंने क्या सिखाय था x square के आगे क्या दिख रहा है आपको और सबसे last में क्या दिख रहा है आपको मैंने बतायता है इन दोनों को multiply करो last वाले को और पहले वाले को तो क्या हो जाएगा 6 to 12 12 इसका factor बनाओ 2 6 2 3 3 1 अब इसको ऐसे arrange करो कि बीच में मुझे 1 मिल जाए बीच में मुझे क्या मिल जाए 1 क्योंकि यह क्या अकेला x है और अकेला x का मतलब क्या होता है 1 x अकेला x का मतलब 1 x अब देखो 2 2 जा 4 3 बन जा 3 4 में से 3 जाएगा बन आ जाएगा आ जाएगा की नहीं लेकिन बच्चो मुझे जो x चाहिए हो कैसा चाहिए minus का तो मैंने क्या सिखा है था अगर मुझे minus का number चाहिए तो बड़ा number minus और छोटा number क्या लेते हैं plus तो बस बात खतम 6 x square बड़ा number minus का 4 x छोटा number plus का 3 x minus 3 बराबर 0 अब एक बबताओ जो 6 है 6 है क्या मैं उसे 2 into 3 लिख सकता हूँ और 4 को 2 into 2 लिख सकता हूँ हा की ना बोलो इन दोनों में से common देखो क्या आ रहा है एक तो 2 आ रहा है और एक x आ रहा है सही बात है तो जब 2 भी आ गया x भी आ गया तो अंदर क्या बचा 3 x का square में से x निकाला 1 x 2 x common आ गया बचा क्या 2 plus 3 x और 2 में से क्या common आ रहा है कुछ भी नहीं 3 और 2 में से क्या आ रहा है कुछ भी common नहीं आ रहा है और एक बार इसको 0 के बराबर माइनस कर 2 इदरा के प्लस ये इदर मंटिप्लाई कर रहा है इदरा के क्या करेगा डिवाइड ये प्लस कवान इदरा के माइनस ये इदर मंटिप्लाई कर रहा है इदरा के क्या करेगा हो गया आगया अंसर तो इसी को कहते है देखो 2x square plus x minus 300 बराबर 0 minus 300 बराबर 0 शुरू करें तो क्या सीखा हमने सबसे आगे देखो सबसे पीछे देखो दोनों को multiply कर दो तो 300 गुने में 2, 600 बनाओ factor 2, 300 2, 1, 500 2, 75 3 से करेंगे 25 5 से करेंगे 5 5 से करेंगे 1 हाँ जी अब इन सबको इस तरीके से range करना है कि बीच में क्या आजाए 1x बीच में क्या आजाए 1x तो 5, 5 जा 25 2, 2 जा 4 4, 2 जा 8 8, 3 जा 24 हाँ जी 24 और 25 के बीच का gap 1 होता है बिल्कुल मुझे 1 कैसा चाहिए प्लस का तो बड़ा नंबर प्लस छोटा नंबर माइनस क्योंकि मुझे प्लस का नंबर चाहिए एक बात याद रखना बस अगर नंबर प्लस का चाहिए तो बड़ा नंबर प्लस छोटा नंबर माइनस और अगर नंबर माइनस का चाहिए तो बड़ा number minus, छोटा number plus, बस इतना याद रखना है, तो बस 2x square, बड़ा number क्या है, plus 25, छोटा number क्या है, minus का 24x, minus 300 बराबर 0, इन दोनों में common क्या रहा है बच्चो, सिर्फ x, तो अंदर क्या बचा, 2x plus में 25, अच्छा यहां से common क्या आएगा, जल्दी बता दो मुझे, नही मुझे अंदर क्या चाहिए, मुझे अंदर चाहिए, 2x plus में 25, क्योंकि जो यहां पर होगा, वहीं यहां पर होगा, तो बच्चों मैं ऐसा क्या common ले लूँ, कि यहां पर 2 आ जाए, तो देखो, minus तो मैं पहले common ले चुका हूँ, क्यों ले चुका हूँ minus, क्योंकि मुझे ये भी प्लस में चाहिए, ये भी प्लस में चाहिए, तो minus तो मैं common ले चुका हूँ, अब मैं और क्या common ले लूँ कि 2 हो जाए, तो भाई, मुझे पता है, 24, 24 कब बनता है, 12 गुने में 2, 12 दूनी 24 होता है, सही बात है, तो जब मैं 12 common ले लूँगा, तो यहाँ 24 बनेगा की नहीं बनेगा, definitely बनेगा, तो इसलिए बच्चो, मैं यहाँ से minus के साथ साथ, क्या common लूँगा, 12 common लूँगा, क्या common लूँगा, 12, क्योंकि 12 टूजा 24, और 12 टूजा 25 जा 300, अब इतनी लंबे टेबल तो आपको याद नहीं हो सकती, और एक बार इसको जीटो के बराबर रखे, तो एक्स बराबर, यह प्लस का 25 इदर आके माइनस, 2 इदर मंटिप्लाई कर रहा है, इदर आके डिवाइड, और यह माइनस का 12 इदर आके प्लस, पल्ले बड़ी बात, नोट करो, नोट करो, आज ऐसे ही कोशिन करवाँगा बहुत सारे, फिर रूट वाले भी कुछ कोशिन करवाई दूँगा, नोट कर लिया, देखो बच्चो, शुरू करते हैं अब, ठीक है, और कोशिन करवा रहा हूँ, आज मैं सरीव आपको इसी टाइप के कोशिन करवाऊँगा, ठीक है, फिर नेक्स्ट डे से, इसके मतलब जो अच्छे तकड़े कोशिन होते हैं, वो सब करेंगे हम, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर कोई रूल बगेरा तो होता नहीं है, सिर्फ यह कॉड़रेटिक की कोशिन होता है, तो इसलिए सीधा वर्ड प्रॉब्लम पे आ जाएंगे हम इसके, ठीक है, अच्छा, एक यह देखो कोशिन, टू एक्स स्क्वेर माइनस एक्स, प्लस वन बाई एट बराबर जीरो, यह दिया हुआ है, अब भाई इसका फैक्टर कैसे करें, यह तो बड़ी खतरनाक बात हो गई, तो मैंने क्या बताया था, कि जब भी कोई क्वाड़रेटिक एक्वेशन में फ्रेक्शन आ जाए, तो जो भी नमबर बटे में होगा न, उतने से मंटिप्लाई कर दो, जो भी नमबर बटे में होगा, अगर आठ है तो आठ से करो, चार है चार से करो, तीन है तीन से करो, पचास है पचास से करो, जो भी नमबर बटे में होगा उससे मंटिप्लाई कर दो, और मंटिप्लाई करके, क्या सब से करना है, इससे करोगे, 8 दुनी 16 X स्क्वेर इस से करोगे 8 एकम 8 X फिर इस से करोगे तो क्या होगा 8 से 8 कटेगा बचेगा 1 और फिर 0 से करोगे तो 0 से तो 0 ही आता है लो जी quadratic equation simple हो गई अब क्या करना है आगे वाले को और पीछे वाले को multiply तो क्या बनेगा 16 और कैसे कटेगा 2, 8, 2, 4 2, 2, 2, 1 अब हमें बीच में क्या चाहिए 8 तो 2, 2 जा 4 2, 2 जा 4 4 और 4 8 होते हैं की नहीं होते हैं लेकिन मुझे 8 चाहिए कैसा minus का तो इसको भी minus का लेना पड़ेगा और इसको भी minus का क्योंकि minus minus plus तो बच्चो 16 X square minus 4 X minus 4 X plus 1 बराबर 0 अच्चा इन दोनों में क्या common आ रहा है मुझे यह बताओ 4 X क्यों क्योंकि 16 को भी तो मैं लिख सकता हूँ 4 into 4 है ना तो एक 4 और एक X common आ गया तो अंदर क्या बचेगा 4 X कैसे नहीं समझ माया है दुबारा देख सकते हो इस 16 को मैं 4 into 4 लिख सकता हूँ की नहीं लिख सकता हूँ बोलो तो अब देखो अब देखो इन दोनों में क्या common आया एक तो 4 आया एक X आया तो अंदर क्या बचा 4 2 में से 1 X निकाल लिया 1 X और यह तो पूरा ही common निकाल लिया तो क्या बचेगा 1 अब इधर देख रहा हूँ हाँ जो इधर चाहिए वही मुझे इधर भी चाहिए जो इधर चाहिए वही मुझे इधर भी चाहिए तो देखो 4 X है 1 है लेकिन एक दिक्कत हो गई यार क्या कि भई इस 4 के आगे minus है और इस 1 के आगे plus है लेकिन जो मैंने अंदर लिया है 4 वाला प्लस का लिया है और 1 वाला माइनस का तो इसका मतलब जरूर मैंने क्या common निकाला होगा माइनस common निकाला होगा क्यों? क्योंकि जब हम जबरदस्ती माइनस common लेते हैं तो अंदर के sign change हो जाते हैं अंदर के sign क्या हो जाते है चेंज ये सारी बाते मैंने आपको polynomial में पढ़ा रखी है अच्छा अब इन दोनों में कुछ भी common नहीं आ रहा तो क्या common आएगा 1 बराबर में 0 solve करो अब एक बार इसको एस अंदर और फिर एक बार इसको हाँ जी अब एक बार इसको 0 के बराबर एक बार इसको 0 के बराबर minus करो इस इस अच्छा कोषिण लगए हाँ थे कोषण और कराता हूँ आपको ये भी देखो 100 X square यह सब NCRT के गोशन है ठीक है प्लस 1 बनाबर 0 ठीक है जी चलो अब इसका factor बनाते हैं मैंने क्या बताया था आगे वाला लास्ट वाला multiply 100 एकम 100 factor बनाओ 2 से करेंगे 50 2 से करेंगे 25 5 से करेंगे 5 5 से करेंगे 1 मुझे 20 में क्या चाहिए 20 मुझे 20 में क्या चाहिए 20 तो देखो ना 5 2 जा 10 10 और 10 20 होते हैं की नहीं लेकिन मुझे 20 चाहिए कैसा माइनस का तो ये भी माइनस और ये भी माइनस 100 X square minus 10 X minus 10 X plus 1 बराबर 0 क्या मैं इस 100 को 10 into 10 लिख सकता हूँ हा की ना 10 X तो 10 भी आ गया X भी आ गया तो बचा क्या 10 X और यहां से तो पूरे ही common आ गया तो बचा क्या 1 अच्छा अब जो मुझे यहां चाहिए वही मुझे यहां भी चाहिए यही है ना लेकिन हमने क्या देखा कि इधर चाहिए मुझे 10 X minus 1 और मेरे पाँ है क्या minus का 10 X और plus का 1 तो इसका मतलब जरूर मैंने क्या जबदस्ती की होगी मैंने जबदस्ती minus common लिया है अब चेक करते हैं कि दोनों में common क्या आ रहा है तो दोनों में कुछ भी common नहीं आ रहा और जब कुछ भी common नहीं आ रहा हो तो क्या लेंगे बच्चो 1, क्या लेंगे 1 तो बस अब एक बार अंदर वाले को और एक बार बाहर वाले को अब एक बार इसको 0 के बराबर और एक बार इसको 0 के बराबर minus 1 इदर आके plus 1 और ये इदर आके multiply कर रहा है इदर आके divide इदर आके multiply इदर आके divide खतम का नहीं answer तो अगर जिन मंचों ने polynomials की practice की होगी तो उनके लिए ये question बिल्कुल बच्चों के खेल होंगे और जिनों ने lockdown के पूरे मज़े लिए होंगे उनके लिए question दूर दूर तक कोई साथ नहीं निवा रहा होगा ठीक है क्योंकि मैं अभी ये करा रहा हूँ उसके पास सीधा मैं word problem पे आ जाँगो क्योंकि इसके अंदर कोई type है ही नहीं ना elimination है ना substitution है ना cross है कुछ भी नहीं है सीधा क्या है भई सीधा word problem से लेकिन मैं इतना निर्दाई नहीं हूँ इसलिए word problem से पहले कुछ अच्छे questions करवा रहा हूँ ठीक है चलो अब इस type के question तो आप लोग करी लेगो अब मैं आता हूँ root वाले question पे इसको note कर लिया सभी अच्छों ने note कर लिया होगा अब मैं आता हूँ root वाले questions पे चलो root वाले question करते है ठीक है दो तीन question करा देता हूँ फिर आप लोग आड़ी शर्मिस से try करना हो जाए तो ठीक वरना मेरे को भेज देना root वाले मैं करा दूँँगा root वाले के लिए tension नहीं लेना root वाले सारे मैं करा दूँगा लेकिन सारे अंदलब सारे नहीं कुछ तुम भी करना ठीक है अगर 10 है तो मालो 7 मैं करा दूँगा तीन तुम करना ठीक है जितने भी tough tough होंगे वो सारे मैं करवा दूँगा ये देखो under root 2x square plus 7x plus 5 root 2 बराबर 0 अब कहोगे सर ये क्या दे दिया ये तो बड़ा भेंकर सा है ऐसा वैसा हो गया सर चक्कर आ रहे हैं इस तरीके से तो कुछ भी घबरानी जूरत नहीं है बहुत नकली कोश्चन है सेम वही चीज करनी है जैसे अब तक करते आए हो क्या करना है आगे वाले को पीछे वाले से multiply करो root 2 गुना 5 root 2 तो 5 तो अपनी जगा पे 5 है root 2 multiply root 2 तो क्या बन जाएगा 2 अब 5 दुनी क्या होता है 10 10 का factor बना दो 2 5 5 और 1 factor बन गया अब बीच में देखो क्या चाहिए 7 तो 5 और 2 7 होता है बात खतम 7 होता ही है तो क्या बन जाएगा 5x प्लस 2x प्लस 5 root 2 बराबर 0 यही होता है अब बात आती है common की common में दिक्कत होती है इसमें factor बनाने में कोई दिक्कत नहीं इसमें सारे दिक्कत आती है common में तो मैं वो भी दिक्कत नहीं छोड़ूँ आपके लिए चलो अब मुझे एक बात बताओ under root a multiply under root a बराबर a होता है की नहीं होता है तो क्या मैं under root 2 multiply under root 2 बराबर 2 लिख सकता हूँ की नहीं क्या मैं under root 3 into under root 3 बराबर 3 लिख सकता हूँ की नहीं क्या मैं under root 5 multiply under root 5 में 5 लिख सकता हूँ की नहीं बिल्कुल लिख सकता हूँ तो बस मेरी सरदर्दी खतम ये root 2 x square plus 5 x क्या मैं इस 2 को क्योंकि यहाँ पर root 5 वाला तो कोई चीज नहीं है लेकिन root 2 वाली चीजे है root 5 वाली तो कोई चीज नहीं है लेकिन root 2 वाली चीजे है तो मैं इस 2 को क्या मैं root 2 multiply में root 2 लिख सकता हूँ की नहीं? बिलकु लिख सकता हूँ क्यों? क्योंकि 2 को मैं root 2 into में root 2 लिख सकता हूँ तो मैंने लिख दिया प्लस 5 root 2 बराबर 0 अब इन दोनों में कुछ भी common आ रहा है क्या? हां जी x common आ रहा है और एक बार इसको ठीक है? प्लस का 5 इदर आके minus और ये इदर आके under root 2 प्लस का root 2 इदर आके minus का root 2 ये लो हो गया असान? ठीक है? तसल्ली हुई? अभी भी तसल्ली हुई? कोई दिक्कत नहीं एक question और कराऊंगा मैं 10 समदलो? छोड़ के नहीं जाऊंगा इतनी जल्दी ये देखो बच्चो 3 x square minus 2 under root 6 प्लस 2 बरावर 0 ये question है ठीक है? अब क्या करना है? ये ये same चीज पहले बाले को और आखरी बाले को multiply 3 2 जा 6 फेक्टर बनाना है अब भाई समस्य ये आती है कि यार फेक्टर बनाए कैसे अब समस्य ये आती है कि फेक्टर बनाए कैसे हाँ जी बच्चो तो देखेंगे अब 3 2 जा मैंने कर लिया 6 अच्छा बच्चो एक बात देखना जैसे मैंने यहां पर आपको क्या सिखा है माइनस रूट 2 माइनस रूट 2 होगा तो इसे लिखेंगे माइनस का रूट 2 6 ठेक है इसी तरीके से अगर माइनस रूट 3 माइनस रूट 3 होगा तो इसे लिखेंगे माइनस का 2 रूट 3 ठेक है क्यों? अच्छा ये 2 कहां से आ रहा है यह 2 आ रहा बच्चो, एक बार, दो बार, तो दो बार, रूट 3, एक बार, दो बार, तो दो बार, रूट 2, ठीक है, यहां 6 लिख दिया, सॉरी, ठीक है, यानि, रूट 2, प्लस रूट 2, दो बार, रूट 2, रूट 3, प्लस रूट 3, दो बार, रूट 3, रूट 5, प्लस रू 6 तो देखो इस आगे वाले 2 का मतलब क्या है? 2 बार और root 6 का मतलब 2 बार root 6 2 बार root 6 क्योंकि minus root 6 minus root 6 क्या बनेगा? minus का 2 बार root 6 हा की ना? जल्दी बता दो बनेगा की नहीं बनेगा तो बच्चों बस यही करना था हमें इसी तरीके से इसको break करना था ठीक है? तो 3 x square और यह 2 root 6 का मतलब 2 बार root 6 क्या हो गया? 2 बार root 6 बस बात खत्म इन दोनों में क्या common आ रहा है? इन दोनों में क्या common आ रहा है? x लेकिन बच्चों अब देखो यहाँ पर common लेने में बहुत बड़ी सरदर्दी है यहाँ पर common लेने में क्या है? बहुत बड़ी सरदर्दी क्या सरदर्दी है? ज़र ध्यान से देखो इस 3 को क्या मैं root 3 into में root 3? लिख सकता हूँ की नहीं लिख सकता हूँ? जल्दी बता दो लिख सकता हूँ? इस 3 को मैं root 3 into में root 3? लिख सकता हूँ? जी मैंने लिख लिया अच्छा अब यह जो root 6 है अंदर ही अंदर 2 into में 3 होगा की नहीं होगा भई 6 कैसे बनता है 3 into में 2 या 2 into में 3 तो क्या मैं इसे root 2 into में root 3 लिख सकता हूँ बच्चो separate करके ये तो आप 9th में भी सीख चुके हो कि बच्चो root 6 को मैं इस तरीके से separate करके लिख सकता हूँ तो देखो क्या मैं इस root 6 को root 2 multiply में root 3 लिख सकता हूँ की नहीं लिख सकता हूँ भई बिलकुल लिख सकता हूँ इसी तरीके से इस वाले root 6 को भी root 2 into में root 3 लिख सकता हूँ की नहीं बिलकुल और इस 2 को मैं root 2 into मैं root 2 लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता हूँ बिलकुल लिख सकता हूँ मैंने सब को separate करके रख दिया मैंने सब को क्या करके रख दिया separate ये आपको अजीव लग रहा होगा लेकिन आपके लिए beneficial यही है क्या सब को separate करके रख दो कि वह ए, 3 को root 3 into root 3, 2 को root 2 into root 2, 6 को root 2 into root 3, क्यों हो? क्योंकि 3 तुजा 6, root 6 को root 2 into root 3, अब देखो न, common लेना कितना आसान हो गया, क्या क्या common आ रहा है, इन दोनों में, root 3 x, तो क्या बचा अंदर, root 3 बचा, x बचा, root 3 x निकल लिगा, root 2 बचा, सही बात है, इन दोनों में क्य common निकलता हो दिखाई दे रहा है आपको minus का root 2 निकलता हो दिखाई दे रहा है क्या निकलता हो दिखाई दे रहा है minus का root 2 क्यों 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 कि मुझे ये चीज वापस अंदर चाहिए तो root 3 चाहिए plus का तो minus जबरदस्ती common लेंगे की नहीं लेंगे तो root 3 x और यहाँ पर क्या चाहिए minus तो minus common ले लो यहाँ minus आ जाएगा root 2 एक निकाल चुके हैं तो बचा क्या एक root 2 बरावर 0 बस खतम अब एक बार इसको और एक बार इसको अब एक बार इसको 0 के बरावर एक बार इसको 0 के बरावर तो x की value आ गए root 2 इदर minus का उदर जाके plus यह दर multiply कर रहा है इदर आके divide इसी तरीगे से इसको भी यह minus उदर जाके plus यह दर multiply कर रहा है इदर आके divide अंसर आगया simple ठीक है तो यह दो question मैंने आपको करवाए हैं बच्चो ठीक है यह यहीं तक है यह sub note कर लो आप लो ठीक है next class में सबसे पहले मैं root वाले ही कम से कम आपको 10 question करवाऊंगा ठीक है उसके बाद समझवाँ आ गया तो ठीक नहीं आया tension मतलो next class में कम से कम sorry कम से कम इसी type के मैं कम से कम 10 question करवाऊंगा आपको ताकि root से related जितनी भी आपके doubt है जितनी भी आपके संका है सब खतम हो जाए ठीक है फिलाल इसकी practice जरूर करना क्योंकि यह जितनी भी points लिखवाए है न मैंने यह यह तुम्हें root वालों में ही मिलेंगे ठीक है यह सारे points मैंने इसलिए लिखवाए है ताकि आपको क्या आजाए root वाली condition समझ में आ जाए ठीक है तो चलिए इसको note कर लीजिए और आज की class यहीं खतम करते हैं मिलते है next class में